आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि चाय की कीमत में 20 परसेंट की वृद्धि हुई, लेकिन मैंने चाय के लिए अपने खर्चों को केवल 15 परसेंट बढ़ाने का फैसला किया। चाय के लिए खर्चों के समान स्तर को बनाए रखने में सक्षम होने के लिए मुझे अपनी खपत को कितने प्रतिशत तक कम करना चाहिए, ये हमें निकालना है। तो हम जानते हैं कि जो हमारा खर्चा होता है वो किसके बराबर होता है? खर्चा होता है किसी चीज़ की कीमत इंटू हम उसकी कितनी खपत कर रहे हैं, इन दोनों का इंटू हमारा खर्चा हो जाता है। तो यहाँ पे हमें दे रखा है कि जो किसी वस्तु की कीमत है, कीमत में कितनी वृद्धि हो रही है, बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है। माना कि कीमत पहले सौ थी तो वो अब कितनी हो गई, एक सौ बीस हो गई। अब उसने आगे क्या कहा है कि लेकिन मैंने चाय के लिए अपने खर्चे को केवल पंद्रह परसेंट बढ़ाने का, तो वो जो खर्चा कर रहा है वो ओनली कितना बढ़ाना चाहता है, पंद्रह परसेंट। मतलब पहले वो सौ रुपये का खर्चा कर रहा था तो वो अब एक सौ पंद्रह तक करना चाहता है। तो क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि खर्चों के समान स्तर को बनाए रखने के लिए सक्षम होने के लिए मुझे अपनी खपत में कितने प्रतिशत कमी करनी चाहिए। तो यहाँ पे हमें अब कीमत में तो सौ से एक सौ बीस हो गई और खर्चा वो एक सौ पंद्रह तक ही करना चाहता है, तो यहाँ पे हमें खपत में ही कम, कमी करनी पड़ेगी। तो यहाँ से हम देख लेते हैं कि हमें खपत में कितनी कमी करनी पड़ेगी। हमें पाँच यूनिट की हमें कमी करनी पड़ेगी खपत में, क्योंकि यहाँ पे वो 115 ही खर्चा करने के लिए तैयार है। तो यहाँ से हम निकाल लेते हैं कि खपत में कमी कितनी करनी पड़ेगी। खपत में कमी का परसेंटेज हमें निकालना है तो वो आ जाएगा हमारा, यहाँ पे हम पाँच यूनिट की कमी करेंगे खपत में, और कितने पे करेंगे, 120 पे। 120 करनी थी पर हम पाँच कम करना चाहते हैं तो 120 पे पाँच की कमी करेंगे, वो परसेंटेज निकाल के हम 100 परसेंट कर देंगे। अब इसको हम यहाँ से काट लेते हैं, यहाँ से हम इसको काटेंगे तो बीस पंच सौ, तो ये बीस छंग एक सौ बीस, तो हमारा आ गया यहाँ पे पच्चीस बटे छः। अब हम इसको काटेंगे तो ये आ जाएगा हमारा एक दशमलव तक हमें लाना था तो चार पॉइंट वन सेवन आएगा, तो ये चार पॉइंट टू परसेंटेज हमारा आ गया। तो चार पॉइंट टू परसेंटेज जो है, चार पॉइंट टू परसेंटेज जो है वो हमें खपत में कमी करनी पड़ेगी, और यही हमसे पूछा गया था कि कितनी कमी करनी पड़ेगी। तो ये चार पॉइंट टू परसेंटेज हमारा आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे भी रखा है, और यही हमारा आंसर है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।